साथियों, आप सभी को नमस्कार। आज हम बिहार भूगोल का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक होगा बिहार की मिट्टियाँ। बिहार की भूगोल की ये दूसरी क्लास है। पहली क्लास में हमने आपको बिहार का जनरल इंट्रोडक्शन दिया था और उसके साथ ही बिहार का भौतिक विभाजन पढ़ाया था, जिसमें बिहार की भूगर्भिक संरचना आपको पढ़ाई थी और भू आकृतिक आधार पर जो बिहार का फिजिकल डिवीजन किया गया है उसको डिटेल में बताया था। इतना डिटेल में बताया था कि प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं होगा और मेन्स एग्जाम में भी प्रश्न आएगा तो भी आप उसे शानदार तरीके से लिख जाएंगे। हमारी ये सभी क्लासेज आपको 70 bpsc डेडिकेटेड संकल्प बैच में प्रोवाइड की जा रही हैं। ये क्लासेज आपको यूट्यूब पर अवेलेबल हो जाती हैं, लेकिन इन सभी क्लासेज के pdf और सभी notes वगैरह आपको हमारी संकल्प बैच के पेड ग्रुप में अवेलेबल होते हैं। जो बच्चे इस बैच से जुड़ना चाहते हैं 70 bpsc, जहां पर प्रीलिम्स और मेंस दोनों की प्रिपरेशन कराई जा रही है, वो दिए गए नंबर पर कॉल या मैसेज करके इसके बारे में अधिक जानकारी ले सकते हैं। तो आइए अपने इस टॉपिक को शुरू करते हैं और पढ़ते हैं बिहार की मिट्टियों के बारे में। बिहार की मिट्टियों से पहले हमने इंडियन ज्योग्राफी में, क्योंकि इस समय हम इंडियन ज्योग्राफी की क्लास ले रहे हैं, उसमें हमने भारत की मृदा का जब टॉपिक पढ़ाया था तो कैसे मिट्टियों का निर्माण होता है, मिट्टी के निर्माण में कौन से फैक्टर इन्वॉल्व होते हैं, वो सारी चीज़ें बताई थी। तो एक मिट्टियों के बारे में कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग आपको इस इंडियन ज्योग्राफी के मृदा वाले चैप्टर से लेनी होगी, क्योंकि हर एक टॉपिक एक दूसरे से इंटरकनेक्ट करता है। जब हम भारत की मिट्टियां पढ़ रहे हैं तो भारत के हिस्से में ही बिहार का हिस्सा है, तो बिहार की मिट्टियों को भी आप अच्छे से वहां से इंटरकनेक्ट कर पाएंगे। फिलहाल हम लोग बिहार की मिट्टियां देखते हैं। बिहार की मिट्टियां जब हम पढ़ते हैं तो बिहार की जो मिट्टी, जो मृदा है, वो कैसे बनेगी उसके बारे में थोड़ा सा हम एक कदम पीछे चलते हैं ताकि चीज़ें को आसानी से आप जोड़ सकें। बिहार में जो मृदा का जो क्षेत्र है वो बेसिकली जो गंगा नदी है और उसकी जो सहायक नदियां हैं उनके द्वारा जो हिमालय से लाए गए जलोढ़ अवसाद होते हैं उनसे इनका निर्माण होता है। हमने अपने इंडियन ज्योग्राफी के मृदा वाले चैप्टर में आपको बताया था कि मिट्टी के निर्माण में जो फैक्टर होते हैं उसमें एक फैक्टर आपको बताया था अवस्थिति। क्या फैक्टर बताया था? चट्टानों की अवस्थिति। क्योंकि जो मृदा बनती है बेसिकली जो पृथ्वी का ऊपरी पृष्ठ होता है, जो चट्टानें होती हैं, आधारभूत चट्टानें, उनके अपरदन से ही क्या होती है, मृदा का फॉर्मेशन होता है एक लंबी प्रक्रिया के बाद में। जब हमने आपको यहाँ पर मृदा निर्माण के कारक पढ़ाए थे तो उसमें एक कारक बताया था अवस्थिति का। अवस्थिति को हमने दो भागों में डिवाइड किया था, एक क्षेत्रीय मृदा, दूसरा अक्षेत्रीय मृदाओं में। क्षेत्रीय मृदा में हमने बताया था कि जो पेरेंटिंग रॉक्स होती हैं उनके पास में जो मृदा का फॉर्मेशन होता है उसको हम कहते हैं जोनल सॉइल या क्षेत्रीय मृदा। और ऐसी मृदाओं का क्षेत्र जो इस पेरेंटिंग रॉक से दूर जाकर बनता है, अब ये दूर कैसे बनेगा? या तो वायु के द्वारा इन पेरेंटिंग रॉक्स के जो अपर्दित कण होते हैं उनको दूर लेके जाया जाएगा, या फिर पानी के बहाव में वो दूर चले जाते हैं। तो जब पानी के बहाव या वायु के द्वारा इस पेरेंटिंग रॉक्स के जो अपर्दित कण होते हैं वो दूर चले जाते हैं और दूर जाकर इकट्ठा होते हैं, तो वैसी मृदा क्षेत्र को हम कहते हैं अक्षेत्रीय मृदाएं। तो बिहार का जो ये मृदा का क्षेत्र है, जो मैदानी क्षेत्र है, ये बेसिकली अजोनल सॉइल में आता है, क्योंकि यहाँ पर जो हिमालयी नदियां हैं, हिमालयी नदियां अपने साथ क्या करती हैं, हिमालय का जो पर्वतीय क्षेत्र है, जो वहाँ की चट्टानें हैं, उनको छोटे-छोटे टुकड़ों में वो अपर्दित होती हैं और वो अपर्दित कण नदियों के बहाव में यहाँ बिहार तक पहुंचते हैं।
तो बिहार तक जो मृदा के कण आते हैं उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है उस नदी का नाम है गंगा नदी। फिर गंगा की अन्य सहायक नदियाँ। तो गंगा नदी का जो अपवाह क्षेत्र है, इस अपवाह क्षेत्र में ही आपको बिहार का 90 परसेंट जो है मृदा का क्षेत्र मिलता है। 90 परसेंट जो मृदाएँ होती हैं वो गंगा के द्वारा लाए गए अवसादों से ही बना होता है। और गंगा के द्वारा जो अवसाद लाए जाते हैं या फिर जो अन्य सहायक नदियाँ होती हैं उनके द्वारा जो अवसाद लाए जाते हैं उस अवसाद को कहते हैं हम लोग एलुवियल सॉइल यानी जलोढ़ मृदा। जलोढ़ मृदा इसीलिए कहा जाता है कि 90 परसेंट जो एरिया है वो बिहार का किस मिट्टी से बना हुआ है? जलोढ़ मृदा से। जलोढ़ मृदा को हम कछारी मिट्टी भी कहते हैं, दोमट मिट्टी भी कहते हैं, कॉप मिट्टी भी कहते हैं। तो जब हम बिहार में मिट्टियाँ पढ़ते हैं तो हम गंगा नदी को ध्यान में रखते हुए पढ़ते हैं। गंगा नदी बिहार में बक्सर से प्रवेश करती है, पश्चिम साइड से आ रही होती है गंगा नदी, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश होते हुए फिर बिहार में एंटर करती है। तो किस जिले से बिहार में एंटर करती है? तो बक्सर जिले से। बक्सर, उसके बाद फिर भोजपुर, भोजपुर के बाद पटना, फिर ऊपर आपको वैशाली, वैशाली के बाद आप देखेंगे समस्तीपुर, बेगूसराय, खगड़िया, भागलपुर, कटिहार। तो इन राज्यों से होते हुए बिहार में जो है गंगा नदी प्रवेश करती है, उनका प्रवाह देखा जाता है। फिर कटिहार से पश्चिम बंगाल में एंटर कर जाती है, देन बांग्लादेश, बांग्लादेश से फिर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो ये गंगा नदी का आप देख रहे हैं प्रवाह क्षेत्र है। तो इस गंगा नदी के उत्तर में जो मृदा का क्षेत्र बनेगा उसको कहेंगे हम लोग गंगा के उत्तरी मैदान की मृदा। इस गंगा के नीचे जो मृदा का क्षेत्र बनेगा, मिट्टी का जो क्षेत्र होगा, जो मैदानी क्षेत्र होगा, इसको कहेंगे हम लोग गंगा के दक्षिणी मैदानों की मृदा। एक मृदा एरिया और देखते हैं, वो है दक्षिणी पठार की मृदा। क्योंकि जब हमने आपको भारत का भूगोल बताया था तो बताया था वहां पर कि भारत का जो पेनिनसुलर प्लेटो है, जो प्रायद्वीपीय पठार है, प्रायद्वीपीय पठार आपको बताया था, ये मान लीजिए भारत है और ये आपका है प्रायद्वीपीय पठार। तो प्रायद्वीपीय पठार का जो उत्तर वाला क्षेत्र है ये आपका बिहार के जो दक्षिणतम जिले हैं, जिसमें रोहतास, कैमूर का पठार जो देखते हैं, ये बेसिकली इसी पेनिनसुलर प्लेटो का ही विस्तार है। पेनिनसुलर प्लेटो का जो ये उत्तर पूर्व वाला क्षेत्र है जिसमें आप छोटा नागपुर पठार पढ़ते हो, ये छोटा नागपुर पठार ये कैमूर रोहतास के पठारों तक विस्तृत है और इधर पूर्वी राज्यों में भी इसका विस्तार देखते हैं। जो मेघालय का पठार है बेसिकली इसी पेनिनसुलर प्लेटो का ही विस्तार है, जो पश्चिम बंगाल में मालदा गैप के कारण क्या हो जाता है, सेपरेट हो जाता है, अलग हो जाता है। फिलहाल उसको हमने इंडियन ज्योग्राफी में डिस्कस किया था। यहाँ आप इतना समझिए कि भारत का जो पेनिनसुलर प्लेटो है, प्रायद्वीपीय पठार है, उसका विस्तार आपको बिहार के दक्षिणतम जिले वाले हिस्सों में देखने को मिलता है। तो इसीलिए हम बिहार की जब मृदाएं पढ़ते हैं तो एक हिस्सा आपको दक्षिणी पठार की मृदा वाला भी पढ़ना होता है, जिसमें कैमूर, रोहतास और अन्य जो बिहार के दक्षिणतम जिले हैं जैसे औरंगाबाद, गया, नवादा, बांका, ये सभी प्रायद्वीपीय पठार के हिस्से में आते हैं, इसलिए यहाँ पर आपको प्रायद्वीपीय पठार की मृदाएं मिलती हैं। तो बिहार की मिट्टी को हम तीन सेक्शन में डिवाइड करके पढ़ेंगे, एक गंगा के उत्तरी मैदानों की मृदा, दूसरी गंगा के दक्षिणी मैदानों की मृदा और तीसरा प्रायद्वीपीय पठार की मृदा।
जब हम गंगा के उत्तरी मैदानों की मृदा पढ़ेंगे, ये होगा उत्तर वाला क्षेत्र, और उत्तर वाला जो क्षेत्र है, जब हिमालय का फॉर्मेशन देखते हैं तो हिमालय के गिरिपदीय क्षेत्र से शुरू होता है, फिर तराई आता है, तराई के बाद आपको बांगर और खादर के मैदान मिलते हैं। तो वही डिवीजन आपको यहाँ भी देखने को मिलेगा, बस बिहार स्पेसिफिक थोड़ा सा पढ़ना होगा कि यहाँ पर कौन सी विशेषताएं हैं, कौन सी प्रमुख फसलें पाई जाती हैं बिहार से रिलेटेड, वो चीज़ें हमको यहाँ देखनी देखनी होंगी। तो जब हम गंगा का उत्तरी मैदानी प्रदेश देखेंगे तो पर्वत पदीय क्षेत्र देखेंगे, यानी शिवालिक के नीचे जो पर्वत पदीय क्षेत्र, जिसको हम भाबर का भी यहाँ पर मैदान कह सकते हैं, भाबर की मृदा भी इसको हम कह सकते हैं। तो गंगा के उत्तरी मैदानों की जो सबसे ऊपर वाला हिस्सा है वो कहलाता है पर्वत प्रदीय पर्वत पदीय मृदा, जिसको हम लोग भाबर मृदा भी कह सकते हैं। ये आपको कहाँ पर मिलेगा? जो पश्चिम चंपारण है, जो बिहार का सबसे उत्तरतम जिला है, वहां पर आपको इसकी अवस्थित देखने को मिलेंगी। उसके बाद उसके नीचे हम आएंगे तो आपको तराई का क्षेत्र मिलेगा, तराई मृदा मिलेगी। तो तराई मृदा भी आपको सोमेश्वर श्रेणी का जो उत्तर क्षेत्र है, उत्तर पश्चिम वाला जो क्षेत्र है, वहां आपको तराई रीजन मिलेगा। जब तराई से नीचे आते हैं तो बांगर और खादर के मैदान मिलते हैं। बांगर के वे मैदान होते हैं जहां पर पुरानी जलोढ़ मृदा होती है। पुरानी जलोढ़ मृदा का सीधा सा मतलब समझिए कि जो गंगा या जो अन्य सहायक नदियां हैं उनके बाढ़ का जो पानी है वो वहां तक नहीं पहुंच पाता है, पुरानी जलोढ़ होती है, उसी को कहते हैं हम लोग बांगर का मैदान, बांगर मृदा। जहां पर नदियों के बाढ़ का पानी प्रत्येक वर्ष पहुंचता है, यानी जो नया जलोढ़ होता है, नया अवसाद होता है नदियों का, वो प्रत्येक वर्ष जहां पहुंचता है उसको कहते हैं नवीन जलोढ़ मृदा, और उसका अगर हम स्पेसिफिक नाम देखते हैं तो उसको कहते हैं खादर मृदा। एक मृदा और होती है जिसको कहते हैं बाल सुंदरी मृदा। ये बिहार में एक स्पेसिफिक नाम है, तो इसके बारे में हम लोग अच्छे से जानेंगे, क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछे जाते हैं। तो गंगा के उत्तरी मैदानों की जो मृदा है उसको चार भागों में हम डिवाइड कर सकते हैं, पर्वत प्रदी मृदा, तराई मृदा, बांगर और खादर मृदा और बाल सुंदरी मृदा। उसी तरीके से गंगा के दक्षिणी मैदानों की मृदा में आपको ताल मृदा देखने को मिलेगी। अब दक्षिण वाला ये क्षेत्र हो जाएगा जिसमें आप लोग सभी जिले देखेंगे, पटना, गया, जहानाबाद, भागलपुर, ये सारे जो जिले हैं ये गंगा के दक्षिण में देखने को मिलेंगे। तो ताल मृदा, और इसी में हम लोग देखेंगे करैल या कैवाल मृदा। करैल और कैवाल मृदा बेसिकली आपकी पुरानी जलोढ़ मृदा ही होती है। तो दक्षिण में पुरानी जलोढ़ मृदा के मैदान को स्थानिक रूप से क्या कहते हैं? करैल या कैवाल मृदा। और फिर हम लोग पढ़ते हैं बलथर मृदा। फिर दक्षिण की पठारी मृदाओं में लाल बलुई मृदा और लाल पीली मृदा के बारे में देखते हैं, क्योंकि दक्षिण की जो पठारी मृदा है उसका रंग कैसा है? लाल रंग है, इसीलिए यहाँ की जो मिट्टियां हैं उनके नाम भी लाल बलुई मृदा और लाल पीली मृदा के नाम से जाने जाते हैं। तो अब हम लोग एक एक मिट्टियों के बारे में देखते हैं, क्या उनकी अवस्थिति है, क्या विशेषता है और वहां पर किस प्रकार की प्रमुख फसलें उगाई जाती हैं। अच्छा, मिट्टियों से अगर मेंस में भी क्वेश्चन आ जाएगा तो पूरी क्लास पढ़ने के बाद आप मेंस वाले क्वेश्चन को भी बहुत शानदार तरीके से लिख पाएंगे। बाकी प्रीलिम्स ओरिएंटेड आपको यहाँ पर कंसेप्चुअल और फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की ही जा रही है।
पर्वत प्रदी मृदा की स्थिति क्या होगी? सोमेश्वर श्रेणी का क्षेत्र। सोमेश्वर श्रेणी कहाँ पर आपको मिलती है? जो बिहार और नेपाल की जो सीमा है, बेसिकली उत्तर पश्चिम का जो चंपारण वाला एरिया है, वहाँ आपको सोमेश्वर श्रेणी मिलती है और बिहार की सबसे ऊंची चोटी सोमेश्वर पर्वत श्रेणी में ही आपको देखने को मिलती है। हमने अपनी पहली क्लास में इसका जिक्र किया था। तो पर्वत प्रदीय क्षेत्र का मतलब क्या हो गया? जो हिमालय का सबसे पदेन क्षेत्र है, शिवालिक श्रेणी के नीचे वाला, उसको कहते हैं पर्वत पदीय क्षेत्र। तो इसकी स्थिति आपको कहाँ मिलेगी? बिहार के सबसे उत्तरतम जिले, और सबसे उत्तरतम जिला कौन सा है? पश्चिमी चंपारण। और पश्चिमी चंपारण में स्थित है आपकी सोमेश्वर श्रेणी, जो बिहार और नेपाल की सीमा में स्थित है। यहीं पर आपको पर्वत पदीय मृदा देखने को मिलती है बिहार के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में, पश्चिम चंपारण जिले में। पर्वत पदीय मृदा की विशेषता क्या होगी? तो इसमें जैविक पदार्थों की अधिकता होती है। जैविक पदार्थ मतलब ह्यूमस, तो ह्यूमस की अधिकता होती है। प्रमुख फसलें यहाँ पर धान और गन्ना बोई जाती हैं, क्योंकि प्रॉपर यहाँ पर पानी होता है और पानी जिन फसलों के लिए अधिकतम लगता है उसमें धान और गन्ना प्रमुख फसलें हैं। तो धान और गन्ना प्रमुख फसलें यहाँ पर उगाई जाती हैं, बोई जाती हैं पर्वतपदीय मृदाओं में। अब पर्वतपदीय मृदा से नीचे आएंगे तो आपको तराई मृदा मिलेगी। तराई मृदा की अवस्थिति क्या होगी? तराई मृदा की अवस्थिति होगी बिहार के जो उत्तरी जिले हैं, जो नेपाल सीमा से सटे हुए हैं, जिसमें किशनगंज आप देखेंगे, किशनगंज, अररिया, मधेपुर, सीतामढ़ी, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण का जो नीचे वाला हिस्सा है, ये सभी जो है तराई मृदा के क्षेत्र में आते हैं। तो बिहार में उत्तर में बिहार नेपाल सीमा के साथ साथ पूर्व में किशनगंज से लेकर पश्चिमी चंपारण तक पाँच से सात किलोमीटर चौड़ी पट्टी में आपको तराई मृदा का क्षेत्र मिलेगा। विशेषता क्या है इस तराई मृदा की? तो तराई मृदा हमने आपको बताया था अपने इंडियन ज्योग्राफी के क्लास में कि भी कि ये दलदली वाली भूमि होती है, क्योंकि भाबर के जो मैदान होते हैं वहाँ पर बड़े बड़े चट्टानों के टुकड़े होते हैं और ये चट्टानों के टुकड़े फिर छोटे होकर आगे आते हैं नदियों के प्रवाह में। तो जब चट्टानों के जो टुकड़े होते हैं वो छोटे हो जाते हैं, छोटे होने के कारण क्या होता है, उनकी वाटर कैपेसिटी अब्जॉर्ब करने की जो क्षमता होती है वो बढ़ जाती है, जिसके कारण वो जो भूमि हो जाती है, जो मृदा का क्षेत्र हो जाता है, वो दलदली बन जाती है। सीधी सी बात है, अगर छोटे छोटे मिट्टी के टुकड़े होंगे और वहाँ पर प्रॉपर पानी अगर भरा होगा और ये मिट्टी के टुकड़े क्या करेंगे, उस पानी को ऑब्जॉर्व कर लेंगे, उसको सोख लेंगे, जलधारण क्षमता इनकी अधिक होगी, तो वहाँ पर कैसा बन जाएगा क्षेत्र, वहाँ पर दलदल वाला क्षेत्र बन जाएगा। तो रेत और कंकड़ युक्त ये क्षेत्र होता है, छोटे छोटे रेत और कंकड़ युक्त मृदा का क्षेत्र होता है तराई वाला, दलदल युक्त भूमि होती है। रंग इसका भूरा और हल्का पीला होता है। प्रकृति इसकी कैसी होती है, अम्लीय होती है। फास्फोरस और पोटास की इसमें कमी होती है, जैव पदार्थों की प्रचुरता मिलती है, यानी ह्यूमस की प्रचुरता होती है, क्योंकि इस तराई के क्षेत्र में पौधे जो होते हैं वो काफ़ी मात्रा में यहाँ पर उग जाते हैं और पौधे के जो अवशेष होते हैं वही बेसिकली ह्यूमस का निर्माण करते हैं मिट्टी में। जीव जंतु और पौधे के अवशेष हमने आपको मृदा वाले क्लास में आपको बताया था, जब इंडियन ज्योग्राफी बताया था, जो ह्यूमस होता है, जो ऑर्गेनिक मैटर होता है, वो जीव जंतु पेड़ पौधों के अवशेष से ही बनता है। तो यहाँ पर जैव पदार्थों की प्रचुरता मिलेगी आपको तराई मृदा में। फास्फोरस और पोटास की हालांकि यहाँ पर कमी देखी जाती है। प्रकृति तराई मिट्टी की कैसी होती है, अम्लीय होती है, रेत व कंकड़ युक्त होती है, दलदली भूमि होती है। जब दलदली भूमि होगी, प्रॉपर पानी होगा, तो फिर से जो यहाँ प्रमुख फसलें उगाई जाएंगी वो धान, गन्ना और जो पटसन होता है, जूट जिसको कहते हैं, वो यहाँ पर प्रमुख रूप से उगाया जाता है।
अब हम तराई मृदा से आगे बढ़ेंगे और पढ़ेंगे पुरानी जलोढ़ मृदा, जिसको हम लोग बांगर मृदा भी कहते हैं। बांगर मिट्टी का जो निर्माण होता है, विकास होता है या उन क्षेत्रों में होता है जहाँ पर बाढ़ का पानी प्रतिवर्ष नहीं पहुँच पाता है। यानी बाढ़ कभी बहुत ज़्यादा आती होगी, नदियों में बहुत ज़्यादा पानी होता रहता होगा और ये बाढ़ का जब पानी दूर तक जाता होगा तो अपने साथ अवसाद लेके जाता होगा और अवसाद को जो है दूर इकट्ठा कर देता होगा। जब दूर इकट्ठा करता रहता होगा तो ये जो क्षेत्र है काफ़ी ऊँचा हो जाता है और जब ये क्षेत्र काफ़ी ऊँचा हो जाता है फिर उसके बाद क्या होता है, बाढ़ का जो पानी है वो यहाँ तक नहीं पहुँच पाता है, तो यहाँ की जो जलोढ़ होती है धीरे धीरे कैसी हो जाती है, पुरानी हो जाती है। इसी पुरानी जलोढ़ को हम कहते हैं बांगर मिट्टी। इस मिट्टी का विस्तार मुख्यतः घाघरा, गंडक, दोआब और बूढ़ी गंगा के आपको पश्चिम में मिलेगा, जिसमें प्रमुख जिले शामिल हैं पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर आदि। तो यहाँ पर आपको पुरानी जलोढ़ मृदा देखने को मिलेगी। अच्छा, ऐसा नहीं है कि आपको पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर में केवल पुरानी जलोढ़ ही मिलेगी। इन जिलों इन जिलों में ऐसे क्षेत्र जो ऊंचाई पर अब स्थित हैं और जहां पर बाढ़ का पानी प्रतिवर्ष नहीं पहुंच पाता है वहां पर पुरानी जलोढ़ मिलेंगी। और जहां पर इन जिलों की इन जिलों में ऐसे क्षेत्र होंगे जहां पर प्रॉपर प्रतिवर्ष बाढ़ के नदी का पानी पहुंचता होगा, नया जलोढ़ पहुंचता होगा, वहां पर नवीन जलोढ़ के मैदान भी मिलते हैं। इसलिए पूर्णिया, सहरसा, अभी जब आगे हम नवीन जलोढ़ पढ़ेंगे तो भी हम इन्हीं जिलों का यहाँ पर जिक्र करेंगे, जैसे पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, यहाँ पर नवीन जलोढ़ के मैदान, नवीन जलोढ़ यानी खादर के मैदान भी देखने को मिलते हैं। तो ये चीज आप कंफ्यूज ना होना। विशेषता क्या है पुरानी जलोढ़ मृदा की, कि यहाँ पर चूना और पोटास इन मिट्टियों में अधिक होती है। कमी किसकी होती है? नाइट्रोजन, फास्फोरस, ह्यूमस की। हमने मिट्टी जब पढ़ाई थी आपको इंडियन ज्योग्राफी में तो बताया था कि भारत की मिट्टियों में नाइट्रोजन जो है लगभग सभी मिट्टियों में कम होता है, ह्यूमस मिट्टी में भी माफ़ कीजिए, मिट्टियों में ह्यूमस भी कम होता है। भारत की सभी मिट्टियों में अगर एक पीटमय और दलदलीय मृदा को छोड़ दे तो भारत की सभी मिट्टियों में अनुपातिक रूप से ह्यूमस की कमी होती है और फास्फोरस की भी कमी जो है अनुपातिक रूप से भारत की सभी मिट्टियों में देखी जाती है। केवल एक मिट्टी को छोड़कर मिट्टी कौन सी होती है? शुष्क और मरुस्थलीय मिट्टी में ह्यूमस आपको प्रचुर मात्रा में भारत की मिट्टियों में मिलता है, बाकी अन्य मिट्टियों में फास्फोरस की कमी देखी जाती है। और नाइट्रोजन की कमी तो भारत की सभी मिट्टियों में अनुपातिक रूप से कम ही होता है, क्योंकि एक सामान्य और अच्छी मिट्टी के लिए जो नाइट्रोजन का अनुपात होता है वो फोर होता है। एनपीके, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम का जो अनुपात मिट्टी में होना चाहिए वो फोर टू वन का होना चाहिए। तो नाइट्रोजन मिट्टी में काफ़ी होना चाहिए, इस वजह से आनुपातिक रूप से जो भारत की मिट्टियां हैं उसमें नाइट्रोजन की कमी आपको देखने को मिलती है लगभग सभी मिट्टियों में। तो विशेषता क्या हो जाएगी इसकी? नाइट्रोजन, फास्फोरस, ह्यूमस की कमी। प्रचुरता पुरानी जलोढ़ मिट्टियों में किसकी होगी? चूना की और पोटास की। प्रकृति कैसी होगी? इसकी क्षारीय होगी, क्योंकि जिन मिट्टियों में चूना आपको अधिक मिलेगा उस मिट्टी की जो प्रकृति होगी वो कैसी होगी? क्षारीय होगी। इस मिट्टी की जो उर्वरक शक्ति है वो निम्नतम श्रेणी की होती है। प्रमुख फसलें यहाँ पर आपको धान, गेहूं, मक्का, तंबाकू, गन्ना आदि आपको यहाँ यहाँ की मिट्टी में प्रमुख फसलें मिलेंगी। तो इस तरह हमने पुरानी जलोढ़ मृदा या बांगर मिट्टी को देख लिया है, कहाँ पर इसका विकास होता है और बिहार के किन डिस्ट्रिक्टों में आपको पुरानी जलोढ़ मिट्टी मिलेंगी। विशेषता क्या है? चूना पोटास की अधिकता होती है, नाइट्रोजन फास्फोरस ह्यूमस की कमी, प्रकृति इसकी क्षारीय होती है, उर्वरक शक्ति इसकी निम्न श्रेणी की होती है। अब हम देखते हैं नवीन जलोढ़।
नवीन जलोढ़ जो होता है ये सर्वाधिक उपजाऊ होता है, क्योंकि ऐसे क्षेत्र में आपको ये मिलेगा जहाँ पर नदियों द्वारा प्रतिवर्ष नए अवसाद लाए जाते हैं। तो नदियों द्वारा प्रतिवर्ष लाए गए नए अवसादों से नवीन जलोढ़ मृदा का निर्माण होता है, जिसको हम कहते हैं खादर मिट्टी। अवस्थित अगर इसकी देखेंगे तो गंगा, गंडक, बूढ़ी गंडक, कोसी की निचली घाटियों में, पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, चंपारण के उत्तर पश्चिम भागों में आपको नवीन जलोढ़ मृदा देखने को मिलेंगी और इन जिलों के ऐसे क्षेत्रों में मिलेगी जहाँ पर नदियों का जो पानी है वो प्रतिवर्ष पहुँचता है और उसी नदी के पानी के साथ में अवसाद भी जाता है। भाई जब नदी का पानी आएगा तो अपने साथ अवसाद भी लेकर आता है और अवसाद जहाँ पर प्रतिवर्ष नया पहुँचता है वहीं पर नवीन जलोढ़ या खादर मृदा का निर्माण होता है। तो इन जिलों के ऐसे क्षेत्र में जो नदियों के किनारे हैं, ऐसे क्षेत्र जो नदियों के पास में है, वहाँ पर लगातार नवीन जलोढ़ हर वर्ष जब बाढ़ आती है पहुँचता है तो वहाँ पर नवीन जलोढ़ मैदान बनते हैं। और इन जिलों में ही आपको पुराने जलोढ़ के भी मैदान देखने को मिलेंगे जो नदियों से थोड़ा सा दूर क्षेत्र होगा इन जिलों का। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। नवीन जलोढ़ या खादर मृदा की विशेषताएँ देख लेते हैं। तो विशेषताओं में सबसे पहली विशेषता तो आप यही लिखेंगे कि बालू और जो चीका होती है ये अधिकता होती है इनमें। हमने मिट्टी के कणों के आकार के बारे में आपको बताया था अपने इंडियन ज्योग्राफी की क्लास में कि सबसे जो मिट्टी के कणों का आकार जो सबसे बड़ा होता है वो होता है जो बजरी मिट्टी होती है उसका। बजरी के बाद में बालू, फिर बालू के बाद में जो गाद जिसको हम सिल्ट कहते हैं उसका, और उसके बाद आता है मृतिका जिसको हम लोग क्ले या चिकनी मिट्टी कहते हैं। और मिट्टी के कणों का आकार जितना छोटा होता है जल ग्रहण क्षमता उसकी उतनी ही अधिक होती है। तो जो बालुई मिट्टी होगी उसके कणों का आकार जो होता है वो बड़ा होता है, इसलिए जल ग्रहण की क्षमता उनकी कम होती है। लेकिन जो मृतिका होती है, जो क्ले चिकनी मिट्टी होती है, उसकी मिट्टी के जो कणों का आकार होता है सबसे छोटा होता है zero point zero zero two M M. इसलिए वाटर कैपेसिटी जो ऑब्जॉर्व करने की उसकी लिमिट होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा उसकी क्षमता होती है जल ग्रहण करने की। इसलिए आप देखेंगे कि जो नवीन जलोढ़ खादर मृदा है इसमें बालू और चिकनी मिट्टी की अधिकता होती है, यानी अनुपातिक रूप से देखेंगे तो बालू भी इसमें होती है और साथ ही इसमें चिकनी मिट्टी यानी मृतिका और क्ले भी होती है। क्ले होने के कारण क्या होती है, इसकी जल धारण की जो क्षमता है वो अधिक हो जाती है, ये अत्यधिक उर्वर होती है। जिन मिट्टियों की जल धारण की क्षमता अधिक होती है वो मिट्टी ज़्यादातर सामान्यतः कैसी होती है, उर्वरक होती है, क्योंकि मिट्टियों में नमी हमेशा बनी रहती है, जिसके कारण क्या होता है मिट्टी में जो खाद्यान्न की फसलें होती हैं वो बढ़िया हो जाती हैं। तो अत्यधिक उर्वरक मृदा होती है नवीन जलोढ़, जल धारण की क्षमता अधिक होती है क्योंकि इन मिट्टियों में आपको मृतिका अधिक मिलती है, क्ले अधिक मिलती है। नाइट्रोजन की कमी होती है यहाँ भी। धान, गेहूँ, मक्का और दलहन प्रमुख फसलें इस नवीन जलोढ़ में बोई जाती हैं। अब हम देखते हैं बाल सुंदरी मृदा। बाल सुंदरी मृदा की अवस्थिति देखें तो ये पूर्णिया के दक्षिणी भाग से लेकर सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, सिवान, सारण, चंपारण के दक्षिण पश्चिम भाग तक फैला आपको मिलेगा। तो नवीन जलोढ़ के बाद आपको कौन सी मिट्टी पढ़ना है, बाल सुंदरी मिट्टी पढ़ना है। और बाल सुंदरी मिट्टी आपको ये क्षेत्र मिलेगा जो गंगा बह रही है बीच से, और गंगा के ऊपर वाला जो क्षेत्र है सिवान, गोपालगंज, ये जो क्षेत्र है ये आपको कैसी मिट्टी वाला क्षेत्र मिलेगा, बाल सुंदरी मिट्टी का ये क्षेत्र मिलेगा। तो गोपालगंज, सिवान, सारण और चंपारण का दक्षिण पश्चिम भाग, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, सहरसा, यहाँ पर आपको बाल सुंदरी मृदा मिलेगी।
विशेषता क्या है इसकी? तो यह एक प्रकार की पुरानी जलोढ़ मृदा है। तो बाल सुंदरी भी एक प्रकार की कैसी मृदा है? पुरानी जलोढ़ मृदा होती है। चूने की प्रचुरता होती है और जिस मिट्टी में चूना अधिक होगा उस मिट्टी की प्रकृति कैसी होगी? क्षारीय होगी। इस चीज को आप याद रख लीजिए। मिट्टी की जो उर्वरता होती है वो निम्न श्रेणी की होती है। सीधी सी बात है, जो मिट्टी पुराना जलोढ़ हो जाएगा उसकी जो उर्वरता होती है वो धीरे धीरे कम होती जाती है। तो पुराना जलोढ़ जो होगा उसकी उर्वरकता जो शक्ति होती है वो निम्न श्रेणी की होती है, वो मिट्टी कम उर्वरक होती है। प्रमुख फसलें कौन सी यहाँ बोई जाती हैं? तो धान, गेहूं, मक्का, तंबाकू के साथ साथ आम, लीची तथा केले की बागवानी के लिए प्रसिद्ध है। तो ये चीज आपको जरूर याद रखना है कि बाल सुंदरी मृदा जो है वो लीची केले की बागवानी के लिए भी फेमस है। ये आपके प्रीलिम्स एग्जाम में पूछे जाने लायक प्रश्न है। आपसे डायरेक्ट पूछा जाएगा बिहार की कौन सी मृदा है जो आम, लीची, केले की बागवानी के लिए फेमस है, तो आप क्या बताएंगे? बाल सुंदरी मृदा। बाल सुंदरी मृदा की अवस्थित कहाँ है? तो ये पूर्णिया के दक्षिणी भाग से लेकर सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, सिवान, सारण तक आपको देखने को मिलती है। बाल सुंदरी मृदा एक प्रकार की पुरानी जलोढ़ मृदा है। पुरानी जलोढ़ मृदा है तो सीधी सी बात है इसकी जो उर्वरता होगी वो निम्न श्रेणी की होगी। इसमें चूना अधिक मात्रा में मिलता है। चूना अधिक मात्रा में होने के कारण इसकी जो प्रकृति है वो क्षारीय हो जाती है। तो ये चीज आपको याद रखना है। आम लीची वाला पॉइंट में स्टार लगा लीजिए। आम, लीची तथा केले की बागवानी के लिए प्रसिद्ध है बाल सुंदरी मिट्टी। तो हमने गंगा के उत्तरी मैदान की मृदा को देख लिया है। अब हम लोग देखेंगे गंगा के दक्षिणी मैदान की मृदा, जिसमें ताल मृदा पढ़ेंगे, कैरेल कैवाल मृदा देखेंगे और बलथर मृदा कहेंगे। बलथर और बाल सुंदरी मृदा में जो है अंतर आप लोग समझिएगा। बाल सुंदरी मृदा गंगा के उत्तरी मैदान की मृदा है और बलथर गंगा के दक्षिणी मैदान की मृदा है। तो चलिए एक एक देखते हैं हम लोग। गंगा के दक्षिणी मैदान की मृदा, इसका विस्तार गंगा नदी तथा दक्षिण के सीमांत पठारी क्षेत्र के मध्य स्थित है। मिट्टी की संरचना के आधार पर दक्षिणी गंगा के मैदानी की मृदा को हम चार भागों में वर्गीकृत कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं ताल मृदा। ताल मृदा बेसिकली ये निम्न क्षेत्र होता है जहां पर बारिश के क्षेत्र में पानी भरा रहता है, तो वैसे क्षेत्र की जो मृदा होती है उसको हम लोग ताल मृदा कहते हैं। और बिहार में जो मोकामा ताल है ये विश्व का सबसे बड़ा ताल क्षेत्र माना जाता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर चने की खेती बहुत अच्छी होती है, इसलिए अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि बिहार में दाल का कटोरा किसे कहते हैं तो आप क्या लगाएंगे? इसी ताल मृदा क्षेत्र के मोकामा ताल को कहते हैं। तो इसकी अवस्थित देख लेते हैं। ये गंगा के दक्षिणी भाग में 8 से 10 किलोमीटर की चौड़ी पट्टी में बक्सर, मुंगेर, पटना व भागलपुर तक आपको ताल मृदा क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा। तो गंगा के दक्षिणी भाग में 8 से 10 किलोमीटर की चौड़ी पट्टी में अगर जिले पूछ लिए जाएंगे तो बक्सर, मुंगेर, पटना व भागलपुर तक आपको इसका विस्तार देखने को मिलेगा। विशेषता क्या होती है? इसकी विशेषता में ये जलमग्न क्षेत्र होता है। ताल निम्न भूमि का क्षेत्र होता है जो वर्षा ऋतु में जलमग्न रहता है, इसलिए इसको हम जलमग्न क्षेत्र भी कहते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए ताल क्षेत्र कैसा क्षेत्र है तो ये निम्न भूमि वाला क्षेत्र है जहां पर वर्षा ऋतु में जलमग्न रहता है, वर्षा ऋतु में वो जल से भरा रहता है। इस भूमि पर रबी की अच्छी फसलें होती हैं जब यहाँ का पानी सूख जाता है।
मिट्टी मोटे कण वाली धूसर रंग की होती है, ताल मृदा। दोमट व चीका मृदा की यहाँ पर प्रधानता मिलेगी। चीका मृदा यानी मृतिका, जब मृतिका ज्यादा होगी तो सीधी सी बात है उसकी जो जल ग्रहण क्षमता है वो भी अधिक हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको दोमट और क्ले सॉइल की प्रधानता देखने को मिलेगी। प्रमुख फसलें रबी की फसल, गेहूं हमने आपको बताया है गेहूं कैसी फसल होती है, रबी की फसल होती है, गेहूं, चना, सरसों, ये सब कैसी है, रबी की फसलें हैं। और जब ये ताल क्षेत्र का पानी सूख जाता है तो यहाँ पर रबी की फसल बहुत अच्छी होती है, इसलिए इस ताल क्षेत्र में जो मुख्य रूप से फसल उगाई जाती है गेहूं के साथ साथ चना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए मोकामा ताल को हम दाल के चने का कटोरा बिहार का कहते हैं। दलहन की फसल यहाँ पर बढ़िया होती है, चना एक दलहनी फसल है जो रबी की फसल में आती है, तो याद रखना ये इंपॉर्टेंट है। ताल मृदा, ताल मृदा में जितनी भी चीज़ें आपको बताई हैं, इनका जो विस्तार है भारत में जिस जिले में ये मिट्टी पाई जाती है वो सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। रबी की फसल बहुत अच्छी होती है जब ताल क्षेत्र की मृदा सूख जाती है, और दलहन में मुख्य रूप से चना यहाँ पर प्रमुख रूप से उगाया जाता है, इसलिए इसको हम दाल के चने का कटोरा भी बिहार में कहते हैं। अब हम देखते हैं कगारी मृदा। कगारी मृदा की जो अवस्थिति है वो गंगा के दक्षिणी तट एवं सोन, कियोलू, फाल्गु नदियों के किनारे आपको कगारी मृदा देखने को मिलेगी। सोन, कियोल, फाल्गु नदी आप जानते हैं कि ये छोटा नागपुर पठार नीचे से निकल कर आती हैं और फिर बिहार में एंटर करती हैं। तो बिहार के जो दक्षिण वाले जिले हैं, गंगा के दक्षिणी तट और सोन, कियोलू और फाल्गु नदी के जो किनारे जिले हैं, वहां आपको कगारी मृदा देखने को मिलेगी। विशेषता क्या है, चूने की अधिकता होती है। जब चूना अधिकता होगा तो सीधी सी बात है इस मिट्टी की प्रकृति कैसी होगी, क्षारीय होगी। उर्वरता इसकी निम्न श्रेणी की होती है। प्रमुख फसलें इसमें मोटा अनाज और सब्जी उत्पादन के लिए काफी फेमस है। अब अगर आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज देखना हो कगारी मृदा कहाँ होगी, तो कगारी मृदा की हमने लोकेशन तो बता ही दी है कि गंगा के दक्षिणी तट सोन, कियोलू और फाल्गु नदी के किनारे आपको कगारी मिट्टी देखने को मिलेगी। तो सोन, कियोलू और फाल्गु नदी के किनारे कौन से डिस्ट्रिक्ट है, गंगा के दक्षिणी तट में देखेंगे तो आपको मुख्य रूप से अरवल, जहानाबाद और नालंदा वाला डिस्ट्रिक्ट भी देखने को मिल जाएगा। शेखपुर और लखीसराय में और मुंगेर में आपको कगारी मिट्टी मुख्य रूप से देखने को मिलेंगी। साथ ही गया और नवादा का जो उत्तरतम क्षेत्र है, उत्तर उत्तरी जो क्षेत्र है, वहां पर भी आपको ये कगारी मिट्टी मिल जाएगी। तो गंगा का दक्षिणी तट, सोन, कियोलो और फाल्गु नदी के जो किनारे इस स्थित आपको मृदा देखने को मिलेगी, वैसी मृदा का नाम क्या होगा, कगारी मिट्टी। और कगारी मिट्टी जो है मुख्य रूप से बिहार में सब्जी उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ये चीज आपको जरूर याद रखना है। सब्जी उत्पादन के लिए कौन सी मिट्टी बिहार में प्रसिद्ध है, तो कगारी मिट्टी। सब्जी उत्पादन के साथ साथ यहाँ पर मोटा अनाज भी अच्छे तरीके से उगाया जाता है। तो मोटे अनाज में मक्का, जौ हो गया, दलहन और तिलहन की फसलें और विभिन्न प्रकार की सब्जियां इस कगारी मिट्टी में उगाई जाती हैं। कगारी मिट्टी की विशेषता क्या है, चूना की अधिकता है। चूना की अधिकता होगी तो क्षारीयता इसकी प्रकृति हो जाएगी। उर्वरता निम्न श्रेणी की होती है। अवस्थिति गंगा के दक्षिणी तट, सोन, कियोलू, फाल्गु नदी के किनारे। अब हम देखते हैं करैल और केवाल मृदा। करैल और केवाल मृदा मुख्य रूप से पुरानी जलोढ़ मृदा होती है। जैसे हम लोगों ने उत्तरी गंगा के मृदा क्षेत्र में पुरानी जलोढ़ जिसको हम लोग बांगर मिट्टी कहते हैं, उसी तरीके से गंगा के दक्षिण में जो पुरानी जलोढ़ मृदा का जो क्षेत्र मिलता है उसको हम लोग कहते हैं करैल और कैवाल। ये स्थानीय नाम है।
इसकी अवस्थिति आपको रोहतास से लेकर गया, औरंगाबाद, पटना, जहानाबाद, मुंगेर और भागलपुर तक देखने को मिलेगी। यानी दक्षिण के वे जिले, जो गंगा के दक्षिण के वे जिले जहाँ पर गंगा नदी और उसकी सहायक नदियों का जो पानी है, बाढ़ का जो पानी है वो प्रतिवर्ष नहीं पहुँच पाता है और उससे जो पुरानी जलोढ़ का मैदान बनता है गंगा के दक्षिण में, उसको कौन सा मैदान कहते हैं? करैल केवाल मृदा। करैल और केवाल मृदा की जो बेसिक यहाँ पर अंतर है, मुख्य रूप से ये देख लीजिए कि कैराल मृदा जो होती है वो क्षारीय होती है, लेकिन जो केवाल मृदा होती है वो क्षारीय व अम्लीय दोनों गुणों को आप यहाँ पर संतुलित मात्रा में देखेंगे। तो ये बेसिक डिफरेंट याद रखिए। कैरेल मृदा क्षारीय मृदा होती है और कैवाल मृदा जो होती है ये क्षारीय और अम्लीय दोनों के गुण इस मिट्टी में मिलते हैं। कैरेल कैवाल मृदा ये दोनों ही पुराने जलोढ़ मृदाएं हैं जो गंगा के दक्षिणी हिस्से में आपको देखने को मिलेंगे बिहार में। जल ग्रहण क्षमता इनकी अधिक होती है क्योंकि इनकी जो विशेषताएं आप देख रहे हैं यहाँ पर, इसमें सिल्ट और बालू मृतिका तीनों का ही मिश्रण होता है। सिल्ट में भी जल ग्रहण क्षमता अधिक होती है क्योंकि सिल्ट के भी कण छोटे होते हैं और सिल्ट के बाद मृतिका के कण तो होते हैं वो और भी ज़्यादा छोटे हो जाते हैं। तो मृतिका जिसको हम लोग क्ले कहते हैं, चिकनी मिट्टी कहते हैं, तो इसमें आपको गाद और मृतिका मिट्टी भी देखने को मिलती है और कुछ मात्रा में आपको बालू भी मिलता है। तो गाद, बालू और मृतिका का मिश्रण होता है। मृतिका और गाद ज़्यादा होने के कारण इसमें जो जल ग्रहण क्षमता है वो अधिक होती है। जल ग्रहण क्षमता अधिक है तो मिट्टी ये उर्वरक भी होती है। प्रमुख फसलें गेहूं, चना, अरहर, बाजरा, ज्वार आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो कैरेल केवाल मृदा याद रखिए, ये पुरानी जलोढ़ होती है। जल ग्रहण क्षमता इसकी अधिक होती है क्योंकि इस मिट्टी में गाद, बालू और मृतिका का मिश्रण होता है। मिट्टी के कणों के आधार पर हम मिट्टी की जल ग्रहण क्षमता को देखते हैं। हमने आपको बताया भी था मिट्टी के कणों के आकार जो सबसे बड़े कण होते हैं वो होते हैं बजरी मिट्टी के दो एम एम से ज़्यादा। उसके बाद बालू मिट्टी के कण होते हैं 0.5 एम एम से 2 एम एम के बीच में। फिर गाद के कण होते हैं 0.02 एम एम से 0.05 एम एम के बीच। फिर मृतिका के सबसे छोटे कण होते हैं 0.002 एम एम। तो सबसे ज़्यादा जो जल ग्रहण क्षमता होती है वो क्ले मिट्टी, मृतिका मिट्टी की होती है और सबसे कम जो जल ग्रहण क्षमता होती है वो बजरी की होती है। तो मिट्टी के कणों का आकार का एक क्रम भी हो गया और जल ग्रहण क्षमता का भी ये क्रम हो गया कि सबसे ज़्यादा जल ग्रहण क्षमता होगी मृतिका या चिकनी मिट्टी की, उसके बाद गाद की, फिर बालू की और सबसे कम जल ग्रहण क्षमता होती है बजरी मिट्टी की। चूंकि हमने यहाँ पर आपको बताया कि कैराल और जो केवाल मृदा होती है ये गाद और इसमें आपको मृतिका यानी क्ले मिट्टी का भी मिश्रण देखने को मिलता है, इसलिए इसकी जो जल ग्रहण क्षमता है वो अधिक होती है। तो ये चीज़ आप याद रखना विशेषता में कैराल केवाल में कि इसमें गाद, बालू और मृतिका का मिश्रण होता है, जल ग्रहण क्षमता अधिक होती है। जल ग्रहण क्षमता अधिक होगी तो मिट्टी में नमी बनी रहती है, इसलिए अत्यधिक उर्वर होती है। कौन कौन सी फसलें कैराल और केवाल मृदा मिलेंगी? गेहूं, चना, अरहर, बाजरा, ज्वार मुख्य रूप से उगाई जाती हैं। कैराल मृदा क्षारीय मृदा होती है, केवाल मृदा क्षारीय व अम्लीय दोनों का इसमें आपको संतुलित गुण देखने को मिलेगा। अब हम आगे बढ़ते हैं बलथर मृदा की तरफ। बलथर मृदा की जो अवस्थित होती है वो गंगा के दक्षिणी मैदान और छोटा नागपुर पठार के मिलन क्षेत्र पर बेसिकली आपको ये बलथर मृदा देखने को मिलेगी। पश्चिम में कैमूर पठार से लेकर पूर्व में राजमहल की पहाड़ियों तक।
आठ से दस किलोमीटर चौड़ी संकीर्ण क्षेत्र में आपको बलथर मिट्टी मिल जाएगी। तो दक्षिण मैदान और छोटा नागपुर जो पठार है, उसका जो मिलन क्षेत्र होता है, मिलन क्षेत्र का मतलब जहाँ पर गंगा का दक्षिणी मैदान और जो बिहार का पठारी क्षेत्र है आपस में जहाँ मिलते हैं, वहाँ की जो मिट्टी होती है वो बेसिकली बलथर मिट्टी आपको वहाँ पर मिलेगी। अगर इसको और हम स्पेसिफाई करें तो पश्चिम में कैमूर पठार से लेकर पूर्व में राजमहल तक की पहाड़ियों तक जो आठ से पंद्रह किलोमीटर चौड़ा संकीर्ण क्षेत्र होता है वो बलथर मृदा का होता है। इस बलथर मृदा की विशेषताएं क्या होती हैं? तो ये रेत और कंकड़ युक्त होती है, निम्न उर्वरक शक्ति होती है। सीधी सी बात है, जब रेत होगा कंकड़ होगा तो उर्वरता उसकी निम्न होगी। पीलापन लिए हुए लाल रंग की मृदा होती है, जिसकी जल धारण क्षमता क्या होती है, कम होती है। प्रमुख फसलें यहाँ पर देखें तो ये मक्का, ज्वार, बजरा यानी मोटा अनाज आपको यहाँ मिलेगा। बिहार का जो दक्षिणतम क्षेत्र है, दक्षिणी जो जिले हैं, वहाँ पर आपको मोटा अनाज देखने को मिलता है। मोटे अनाज की पैदावार ज़्यादा होती है। तो बलथर मिट्टी में भी आपको मोटा अनाज मिलेगा, जिसमें ज्वार, बजरा मुख्य रूप से मक्का बोया जाता है। दलहनी फसलें भी बोई जाती है, मुख्य रूप से अरहर और चना। तो बलथर मिट्टी के बारे में ये चीज़ें याद रखना। मुख्य रूप से इसका विस्तार जरूर देख लीजिए। कैमूर पठार से लेकर राजमहल की पहाड़ियों तक आठ से पंद्रह किलोमीटर चौड़ी संकीर्ण क्षेत्र में आपको ये मिलेगा। और बिहार के जो दक्षिणी जिले हैं, जो पठारी क्षेत्र में आ जाते हैं, उनकी उर्वरक शक्ति कम होती है, इसलिए वहाँ पर खाद्यान्न फसलों में मोटा अनाज ही ज़्यादातर बोया जाता है, क्योंकि मोटे अनाज के लिए एक तो मिट्टी की अगर उर्वरक शक्ति कम है तब भी वो अच्छे से उगाई जा सकती है, और अगर पानी की भी कमी होती है तो भी मोटा अनाज जो है अच्छे से उगाया जा सकता है, बोया जा सकता है। तो इसीलिए बिहार के जो दक्षिणी जिले हैं वहां पर आपको मोटा अनाज देखने को मिलेगा। तो बलथर मिट्टी में भी आपको मोटा अनाज, जिसमें मक्का, ज्वार, बजरा बोया जाता है और कई दलहनी फसलें मुख्य रूप से जिनमें अरहर और चना शामिल है, ये बोया जाता है। अब हम देख लेते हैं दक्षिणी पठार की मृदा। दक्षिणी पठार की मृदा मुख्य रूप से आपको दो प्रकार की मिलेंगी। दक्षिणी बिहार के संकीर्ण पठारी भाग में जो अवशिष्ट मृदा मिलती है उसका रंग मुख्यतः लाल व पीला होता है। दक्षिणी पठार की मृदा को दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। एक तो लाल बलुई मृदा, इसकी स्थिति आपको कैमूर रोहतास के पठारी भागों में मिलेगी। हमने आपको बताया कि जो दक्षिणी पठार है ये बेसिकली पेनिनसुलर प्लेटो का ही विस्तार है, जो छोटा नागपुर पठार है उसी का विस्तार है। कैमूर, रोहतास और जो गया की पहाड़ियां हैं ये सभी पेनिनसुलर प्लेटो का ही विस्तार है, ये पठारी क्षेत्र ही है। और पठारी क्षेत्र की जो मिट्टियां होती हैं वो कैसी होती हैं, लाल रंग की होती हैं, लाल पीले रंग की होती हैं, क्योंकि इसमें लोहा प्रचुर मात्रा में होता है। लोहा प्रचुर मात्रा में होने के कारण इसका रंग लाल होता है, और जब ये मिट्टी गीली हो जाती है, भीग जाती है, तो इसका रंग कैसा हो जाता है, हल्का उसमें पीलापन आ जाता है। तो लाल बलुई मृदा क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि इस मिट्टी में आपको बालू भी देखने को मिलती है। तो बालू की मात्रा अधिक होने के कारण इस मिट्टी को हम लाल बलुई मृदा कह देते हैं। कैमूर और रोहतास के पठारी भागों में आपको देखने को मिलेगी। उर्वरक शक्ति इसकी निम्न श्रेणी की होती है, इसलिए यहाँ पर जो प्रमुख फसलें बोई जाएंगी वो कैसी फसलें होंगी, मोटा अनाज वाली, जिसमें ज्वार, बाजरा, मक्का की खेती प्रमुख रूप से होगी। उसी तरीके से आगे देखेंगे तो लाल पीली मृदा, ये भी दक्षिणी प्रायद्वीपीय पठार की मृदा है। इसकी अवस्थिति आपको दक्षिण पूर्वी बिहार यानी बांका, जमुई, नवादा, गया, मुंगेर, औरंगाबाद का जो पठारी क्षेत्र है वहां पर आपको देखने को मिलेगी।
तो दक्षिणी पठारी मृदा को दो भागों में बांट लीजिए। जो दक्षिण पश्चिम वाला जो क्षेत्र है जिसमें आप लोग कैमूर और रोहतास के पठारी वाला क्षेत्र देखेंगे, वहाँ पर लाल बलुई मृदा, और पूरब वाला जो क्षेत्र है, दक्षिण पूरब वाला क्षेत्र है जिसमें आप गया, औरंगाबाद, बांका, जमुई, नवादा देखेंगे, यहाँ का जो पठारी क्षेत्र है वहाँ पर कैसी मिट्टी मिलेगी आपको? लाल पीली मृदा देखने को मिलेगी। लौह तत्व की अधिकता होती है जिसके कारण मिट्टी का रंग लाल होता है। उर्वरता इनकी निम्न श्रेणी की होती है, इसलिए फसलें यहाँ पर कैसी बोई जाएंगी? मोटा अनाज। इस तरीके हमने मिट्टी तो पढ़ ली, मिट्टी जितनी होती है बिहार की, गंगा के उत्तरी मैदान की मिट्टी देख ली जिसमें पर्वतपदी, पुराना जलोढ़, नवीन जलोढ़ और बाल सुंदरी मृदा। गंगा के दक्षिणी मैदानों की मृदा में ताल मृदा, करैल केवाल मृदा और बलथर मृदा को पढ़ा, और दक्षिणी पठार की मृदा में हमने लाल बूली और लाल पीली मिट्टी को देख लिया। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ देख लेते हैं जो लगातार आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपके एग्जाम में आ सकता है उनको हमने एक ही जगह यहाँ कलेक्ट कर दिया है। हालांकि क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है, मिट्टियों से अभी जितना हमने पढ़ा है वहाँ से भी प्रश्न आ सकता है, लेकिन कुछ ऐसे फैक्ट जो लगातार आपके एग्जाम में पूछे गए हैं जिनके पूछे जाने की आगे भी प्रबल संभावना है, उनको हमने यहाँ पर एक जगह इकट्ठा कर दिया है। लगभग सात से आठ पॉइंट है मिट्टियों के संबंध में, तो देख लीजिए। सबसे पहला आपसे एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए कि बिहार में अभ्रक मूलक मिट्टी कहाँ से प्राप्त होती है, तो क्या बताएंगे? नवादा जिले से। लगातार ये प्रश्न आपसे पूछा गया है, तो याद रखिएगा कि बिहार में अभ्रक मूलक मिट्टी कहाँ से मिलती है, तो नवादा जिले से। बिहार में पर्वत पदीय मिट्टी के विस्तार को क्या कहेंगे, तो भाभर का क्षेत्र कहेंगे। भाभर के क्षेत्र को ही बिहार में पर्वत पदीय मिट्टी के विस्तार, पर्वत पदीय मिट्टी को कहेंगे। तराई का क्षेत्र हमने आपको बता ही दिया है। पुराना जलोढ़ को बांगर कहते हैं और नवीन जलोढ़ को खादर कहते हैं। और भाबर का क्षेत्र में जो मिट्टियां मिलेंगी वो कौन सा एरिया होगा, तो बिहार का पर्वत पदीय मृदा वाला क्षेत्र, मुख्य रूप से बिहार का जो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र है, पश्चिमी चंपारण, वहां पर आपको मिलेंगी। बिहार में पीडमोंट स्वाइप मिट्टी पाई जाती है, तो ये पश्चिमी चंपारण के पश्चिमोत्तर भाग में आपको देखने को मिलेगी। तो पीडमोंट स्वाइप मिट्टी कहाँ आपको बिहार में मिलेगी, तो पश्चिमी चंपारण के उत्तर पश्चिम भाग में। मुजफ्फरपुर, दरभंगा, चंपारण जिले में पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है, तो ये नवीन जलोढ़ खादर मिट्टी जिसको हम कहते हैं। तो याद रखिए ये आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए हमने आपको यहाँ बता दिया कि अगर आपसे पूछ ले दरभंगा, मुजफ्फरपुर, चंपारण जिले में कैसी मिट्टी पाई जाती है, तो जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ में भी कैसी, नवीन जलोढ़ मिट्टी। अच्छा, यहाँ पर आपको पुरानी जलोढ़ भी मिलेगी। ऐसे क्षेत्र होंगे जो गंगा से दूर होंगे, जहां पर बाढ़ का पानी प्रॉपर रेगुलर नहीं पहुंच पाता है, वहां पर पुराना जलोढ़ मिलेगा। लेकिन प्रश्न आपसे पूछा गया था, बिहार आयोग ने नवीन जलोढ़ खादर मृदा को सही माना था, तो हमने आपको बता दिया। अगर फिर से पूछ ले कि मुजफ्फरपुर, दरभंगा, चंपारण जिले में कैसी मिट्टी मिलेगी आपको, तो नवीन जलोढ़ खादर मिट्टी। बिहार में अधिक वर्षा के कारण वृहद स्तर पर जूट की कृषि होती है, और ये जो जूट की कृषि होती है मुख्य रूप से उत्तर पूर्वी बिहार के जो जिला है, पूर्णिया, कटिहार, यहाँ पर आपको मिलती है। अगर बिहार में पूछ लिया जाए सबसे ज़्यादा जूट उत्पादक किस जिले में होता है, तो पूर्णिया में होता है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि बिहार में सबसे ज़्यादा जूट किस जिले में होता है, तो क्या बताएंगे, पूर्णिया में। बिहार अच्छा जूट उत्पादन में पूरे देश में अगर अगर आपसे पूछ लिया जाए किस नंबर पर आता है तो दूसरे नंबर पर। पहला नंबर है पश्चिम बंगाल का, जूट उत्पादन में दूसरे नंबर पर आता है बिहार। और बिहार में भी सबसे ज़्यादा जूट किस ज़िले में होता है तो पूर्णिया में। अगर एरिया वाइज पूछ ले तो उत्तर पूर्वी बिहार में, जिसमें पूर्णिया, कटिहार, दरभंगा ये सभी डिस्ट्रिक्ट आ जाते हैं, जहाँ पर जूट उत्पादन बिहार में होता है। और सर्वाधिक जूट किस ज़िले में होता है बिहार के? पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में। बिहार के लगभग 90 परसेंट क्षेत्रफल पर विस्तृत मृदा है तो जलोढ़ मृदा, जिसको दोमट मृदा, कॉप मृदा या कछारी मिट्टी भी कहते हैं, ये बिहार के लगभग 90 परसेंट क्षेत्रफल में विस्तृत है। बिहार के दाल का कटोरा कहते हैं मोकामा ताल। ताल वाला क्षेत्र हमने आपको बताया था, ताल मृदा ये निम्न भूमि क्षेत्र होता है जहाँ पर वर्षा ऋतु में पानी भरा होता है। सूखने के बाद में यहाँ पर रबी की फ़सल अच्छी होती है और रबी की फ़सलों में भी मुख्य रूप से जो दलहनी फ़सल है, दलहनी में भी अगर आप स्पेसिफिक रूप से पढ़ेंगे तो चना यहाँ पर बहुत होता है। तो मोकामा ताल या ताल वाले जो मृदा का जो क्षेत्र है, ताल मृदा का जो एरिया है, वहाँ पर चना बहुत होता है, दलहनी फ़सलें बहुत होती हैं, इसलिए बिहार का दाल का कटोरा कहते हैं मोकामा ताल को। और मोकामा ताल विश्व का सबसे बड़ा ताल है, ये चीज़ आप याद रखना। तो इस तरीके से हमने कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस कर लिए जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये सभी चीज़ें आप याद रखना, इंपॉर्टेंट है। हमने मिट्टी से रिलेटेड सभी कॉन्सेप्ट और फैक्ट आपको यहाँ पर डिस्कस कर दिए हैं। अब अगर मिट्टी से कोई प्रश्न आता है, चाहे वो इंडियन ज्योग्राफी हो, इंडियन ज्योग्राफी में भी हमने मिट्टी को बहुत डिटेल में पढ़ा था और बिहार भूगोल में भी हमने मृदा के क्षेत्र को डिटेल में पढ़ लिया। आप चाहे प्रीलिम्स में क्वेश्चन आए, चाहे मेंस में क्वेश्चन आए, उसको आप शानदार तरीके से लिखेंगे, उसका जवाब देंगे। तो ये है सत्तर bpsc mains के लिए हमारी बैच, संकल्प बैच, जिसमें हम प्रीलिम्स और मेंस दोनों की क्लासेस पढ़ रहे हैं। जिनको इनरोल होना है वो दिए गए नंबर पर अधिक जानकारी ले सकता है। मिलेंगे हम लोग अगली क्लास में, जब तक आप लोग पढ़ते रहिए, जहां वहां सुरक्षित रहिए, अपना ख्याल रखें और सत्रह नवंबर के लिए पूरी तरीके से तैयार रहिए प्रीलिम्स एग्जाम के लिए, राइट। सत्रह नवंबर आपकी डेट अनाउंस कर दी गई है, तो इस डेट के लिए आप अच्छे से तैयार रहिए, लगातार पढ़ाई करते रहिए। जो भी क्वेरीज हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जो बच्चे इस संकल्प बैच से जुड़े हैं, अगर उनको कोई समस्या हो पढ़ाई से संबंधित तो वो मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद, मिलेंगे अगली क्लास में।